नमस्ते, जय जगन्नाथ। तो चलिए मैं और एक रेसिपी लेके आ गई हूँ। जो मैं ये रेसिपी लाई हूँ वो आप देख के बहुत अच्छा अचंभित हो जाएँगे। तो मैंने लाया है एक गाजर, पूरा मोटा सा होके एक गाजर ली हूँ। उसका छिलका निकाल के अच्छे से धो के इसको मैं बारीक बारीक काट दूँगी। तो ये जो रेसिपी है ये आप कभी कभी भी नहीं खाए होंगे, तो ये आप खा के बहुत बहुत अच्छा लगेगा और बहुत टेस्टी लगता है। तो इसका नाम है Gajar ke Pakore। तो आपने तो बहुत प्रकार के पकोड़े खाए होंगे, प्याज के पकोड़े खाए होंगे, गोभी के पकोड़े खाए होंगे, लेकिन कभी भी Gajar ke Pakore नहीं खाए होंगे। तो एक बार ऐसे ही बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ठंडी के मौसम में तो गाजर बहुत बहुत मिलता है और बहुत सस्ते में मिलता है। तो गाजर की क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं तो हम दोनों के लिए बना रहे हैं, मेरे हस्बैंड और मेरे के मेरे लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने एक ही गाजर लिया है। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे होंगे तो तीन चार गाजर ले सकते हैं, आधा किलो या एक पाव ऐसे ले सकते हैं गाजर। तो इतना टेस्टी लगता है पूछिए मत। तो ये मैंने एक बार खाया था कि मेरी दीदी गांव गई थी, तो गांव में एक फैमिली बनाए थे, तो उनको उनका गाजर का ये पकोड़े मेरी दीदी को दिए थे, तो उनको बहुत ही टेस्टी लगा था। तो वो घर में आके बनाए थे, तो हम लोग खाए तो बहुत बहुत टेस्टी लगा। तो मैंने गाजर ले लिया एक और उसको बारीक बारीक मैंने काट दिया है और उसमें मैंने डाला है एक कटोरी बेसन। और बेसन डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा आधा चम्मच से भी थोड़ा सा जीरा डाली हूँ। और जीरा डालने के बाद मैं इसमें नमक स्वाद अनुसार डाल दी हूँ और हल्दी पाउडर दो से तीन पीस डाली हूँ। अजवाइन ली हूँ एक चम्मच, उसको हाथों में से मसल लिया है अच्छे से और अजवाइन डाल दिया है। और खाने का सोडा दो से तीन पीस ली हूँ। तो इसको अच्छे से मैंने गाजर और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया। उसके बाद मैंने पानी डाला है, जितना पानी चाहिए उसी हिसाब से मैंने पानी डाला है। आप जैसे प्याज के पकोड़े के जैसे घोल बनाते हैं उसी तरह बना सकते हैं। तो मैंने घोल बना लिया है। अभी मैंने कढ़ाई, मेरा घोल पूरा रेडी हो गया है और उसको मैंने साइड में रख दिया है और कढ़ाई बिठा दिया है। कढ़ाई बिठाने के बाद पकोड़े जैसे तलते हैं उसी क्वांटिटी के हिसाब से मैंने तेल डाला है और तेल को अच्छे से गर्म होने दूंगा। फिर जाकर मैं धीरे-धीरे पकोड़े के जो बैटर है वो डालते जाऊंगा। तो चलिए मैं गाजर के जो बैटर है, गाजर और बेसन का जो बैटर है वो मैं धीरे-धीरे डालते जा रही हूँ। देखिए ऐसी तरह आप डालिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार प्लीज़ एक बार बना के आप खाइए, मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखिए कैसे लगा आपको Gajar ka Pakora।
तो बहुत बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए मैंने डाल दिया है। अभी इसको मैंने पकोड़े जैसे प्याज के पकोड़े, गोभी के पकोड़े जैसे बनाते हो ब्राउन कलर होने तक, उसको भी, इसको भी इसी तरह ब्राउन कलर होने तक इसको हम लोग फ्राई करेंगे तेल के साथ। तो चलिए मैं उलट पुलट कर देती हूँ और अच्छे से मैं इसको ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर देती हूँ। तो फ्राई करने के बाद मैं इसको प्लेट में निकाल दूँगी, मेरा रेडी हो जाएगा तो। तो देखिए ब्राउन कलर एक साइड हो गया है और थोड़ा सा मैं ब्राउन कलर कर रही हूँ और ब्राउन कलर करने के बाद मैं इसको निकाल दूँगी प्लेट में। तो देखिए कितना अच्छा पूरा पूरे पकौड़े बने हैं। ज़्यादा आप खाने के सोडा ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि तेल ज़्यादा पकौड़े में आ जाएगा। तो सिर्फ एक से दो पिंच खाने का सोडा डालिए और एक से दो पिंच हल्दी का नमक और स्वाद अनुसार नमक डालिए। एक से दो पिंच हल्दी का पाउडर और नमक स्वाद अनुसार और दो से तीन पिंच खाने का सोडा डालिए। तो देखिए कितना अच्छा मेरा पकौड़े पूरा बना है, बहुत बहुत ही यम्मी लगता है। आप इसको किसी के साथ भी खा सकते हैं, किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो मैंने टमाटर चटनी, टमाटर सॉस और चिली सॉस निकाल दिया है और देखिए मैंने तोड़ के भी देखा, बहुत बहुत टेस्टी लगता है। आपको ये रेसिपी कैसे लगा मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखिए और शेयर करिए, कमेंट दीजिए, सब्सक्राइब करिए। तो चलिए यहीं पर रखती हूँ। Thank you, bye.